हेलो एवरीवन, आज के वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक। स्पेशली ये वीडियो डेडिकेटेड है साइंस के हमारे सुंदर सुंदर छात्रों के लिए या फिर छात्राओं के लिए। अच्छा, इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं Delhi University के DU के best courses for science student. PCM करा है, पीसीबी करा है, पीसीएमबी था। बीएससी अगर आपको करनी है तो उसके कौन-कौन से DU के बेस्ट कॉलेजेस हैं और उन कॉलेजेस में बीएससी के कौन-कौन से ऑप्शंस आपको अवेलेबल मिलते हैं, फीस क्या है, सब कुछ आज के वीडियो में होने वाला है। बिना कोई टाइम वेस्ट करते हुए चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला हमारा कॉलेज रहेगा आत्माराम सनातन धर्म कॉलेज। ये सारे DU में ही अवेलेबल हैं, DU से एफिलिएटेड कॉलेजेस हैं, न्यू दिल्ली में ही अवेलेबल हैं, राइट। कोई साउथ कैंपस में है, कोई हमारा नॉर्थ कैंपस में है, दोनों की रेपुटेशन ऑलमोस्ट इक्वल है। कोर्सेज पे नजर डालते हैं। चलिए देखिए, बीएससी के बहुत सारे ऑनर्स के बहुत सारे कोर्सेज आत्माराम आपको ऑफर करता है। फिजिक्स है, केमिस्ट्री है, मैथ्स है, इलेक्ट्रॉनिक्स है, सीएस है, केमिस्ट्री, इलेक्ट्रॉनिक्स है, अप्लाइड साइंस है, applied science with industrial chemistry है। फीस बहुत ही नॉमिनल है। cuet में बहुत अच्छा आपको स्कोर करना है, उसके बेसिस पर आपका सिलेक्शन होता है। और फीस स्ट्रक्चर आप देख सकते हैं, लेस देन वन लाख में कितने ऐसे कॉलेजेस हैं जो कि आपको ऑनर्स की इन पॉपुलर स्पेशलाइजेशन में आपको अपना बीएससी कंप्लीट कराते हैं, बहुत ही कम है इंडिया के, राइट। उनमें से DU के ये कॉलेजेस हैं, राइट। दीनदयाल नेक्स्ट बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर ये भी कॉलेज है। बीएससी के botany, chemistry, computer science, electronic, mathematics, almost बहुत सारी स्पेशलाइजेशन आपको ये ऑफर करता है ऑनर्स की। और नॉर्मल में भी मैथमेटिक्स साइंस मिल जाती है, फिजिकल साइंस मिल जाती है, कंप्यूटर साइंस मिल जाती है, physical science with computer science भी आपको मिल जाती है। फीस स्ट्रक्चर आपके सामने है, नाइनटीन थाउजेंड के नियर अबाउट है फीस स्ट्रक्चर यहाँ पर, तो ऑलमोस्ट ही एटीन नाइनटीन एटीन नाइनटीन के नियर अबाउट यहाँ पर फीस स्ट्रक्चर आपको देखने को मिलता है। गार्गी कॉलेज है बच्चा नेक्स्ट हमारा, ये भी botany, chemistry, microbiology, mathematics, physics, geology वगैरह में ही कोर्सेज वगैरह ऑफर करता है। अच्छा, एक क्वेश्चन आ रहा था बच्चों का कि सर जब हम अप्लाई करते हैं cuet में, जब हम रेस्पेक्टिव वेबसाइट पे जाते हैं तो क्या क्राइटेरिया रहना चाहिए? देखिए, सबसे पहला क्राइटेरिया ये रहना चाहिए कि आपको पता होना चाहिए कि आपका टारगेट कॉलेज कौन सा है, प्लस कौन सा कोर्स आप टारगेट कर रहे हैं। जो कोर्स आप टारगेट कर रहे हैं क्या वो उस यूनिवर्सिटी में वो कोर्स है भी या नहीं, सबसे पहले तो ये देखो। अगर पता लग जाए कि भैया ये कोर्स इस यूनिवर्सिटी में है तो ऑब्वियस सी चीज़ है उस यूनिवर्सिटी की वेबसाइट में जाओ और काउंसलिंग के लिए अप्लाई करो, राइट। तो अपने स्कोर कार्ड के बेसिस पर अप्लाई करो। आपको खुद को पता होना चाहिए कि इसकी यार कट ऑफ बहुत ज़्यादा जाती है, मेरा नंबर नहीं है क्योंकि मेरा जो स्कोर है वो बहुत कम है। तो ऐसे कॉलेजेस में अप्लाई करो जहां पर सिलेक्शन के चांसेस आपके बढ़ जाए, और सिर्फ एक में नहीं, तीन चार में ट्राई करो, तब जाकर किसी एक कॉलेज में निकल पाता है। और पहली कट ऑफ आती है, दूसरी आती है, तीसरी आती है, चौथी आती है, तो कट ऑफ टाइम लगता है ना आने में अगर आपके लोअर मार्क्स हैं, तो ये जनरल सा प्रक्रिया है जो कि आपको फॉलो करनी पड़ती है। हंसराज की बात करेंगे बच्चा, हंसराज में भी आ, आपके जनरल के भी बहुत सारे कोर्सेज हैं, ऑनर्स के भी कोर्सेज देख सकते हो, एंथ्रोपोलॉजी आपको देखने को मिल रहा है, geology, physics, chemistry, geology, electronics वगैरह बहुत सारे स्पेशलाइजेशन है। पीसीबी वाले कर सकते हैं, पीसीएम वाले कर सकते हैं, पीसीएमबी वाले कर सकते हैं। यहाँ पर कॉमर्स के लिए कोई जगह नहीं है, यहाँ पर आर्ट्स के लिए कोई जगह नहीं है। क्लियर हो पा रहा है बच्चा? फीस स्ट्रक्चर देख सकते हैं, थोड़ा सा देखिए, BSc honours computer science से कर रहे हैं, फोर्टी सिक्स थाउजेंड के नियर अबाउट फीस है, लेकिन और तो, तो जमीन आसमान का फर्क है प्राइवेट यूनिवर्सिटीज से तो। लेकिन हंसराज की पॉपुलैरिटी आप जानते हैं, राइट, हमेशा टॉप टेन में रहा है इंडिया के कॉलेजेस की लिस्ट में, राइट। हिंदू, हिंदू में ऑनर्स के काफ़ी स्टेट्स आ जाता है, यहाँ पर थोड़ा सा अलग आपको देखने को मिलता है, right. Physical science with chemistry, electronics आ जाती है, फीस स्ट्रक्चर आपके सामने है, राइट। आगे जो है हमारा महाराजा अग्रसेन कॉलेज है, ये भी काफ़ी अच्छा कॉलेज है। BSc honours का ये कोर्स स्पेशलाइजेशन में ऑफर करता है इलेक्ट्रॉनिक्स में, मैथमेटिकल साइंस में, physical science with computer, physical science with chemistry आपको ऑफर करता है। एक मॉडेस्ट यहाँ पर भी फीस स्ट्रक्चर आपको देखने को मिलता है। फिर आता है हमारा बच्चा नेक्स्ट कॉलेज आता है किरोड़ीमल, जहाँ पर काफ़ी वेराइटी ऑफ कोर्सेज आपको मिलते हैं। Fourteen thousand, fifteen thousand near about इसका भी फीस स्ट्रक्चर है। यहाँ पर botany, chemistry, life sciences, mathematics जैसे कोर्सेज आपको ऑफर करते हैं। ये वेरियस लिस्ट ऑफ कोर्सेज हैं बच्चा, ये कोर्सेज स्पेसिफिकली ये यूनिवर्सिटीज़ वगैरह ऑफर करती हैं। अगर आपको ये कोर्सेज करने हैं इन यूनिवर्सिटीज़ से, इन कॉलेजेस से, तभी आपको अप्लाई करना है। मान के चलिए कोई ऐसा कोर्स करना है जो यहाँ पर है ही नहीं, तो आपका एडमिशन क्या करोगे लेकर या कैसे हो पाएगा, राइट। ऑब्वियसली चीज़ है, सबसे पहले देखना है कौन सा कोर्स करना है। जो कोर्स आपको करना है उस वो कॉलेज में भी तो होना चाहिए ना। कॉलेज में देखो वो कोर्स है या नहीं, अगर है तो अप्लाई करो, नहीं है तो जिस, जिस कॉलेज में है उसमें अप्लाई करो, एज सिंपल एज that ना। तो लाइफ में चीज़ें ना कॉम्प्लेक्स उतनी है नहीं जितनी हम बना देते हैं, right. Mirinda House number one NIRF के अकॉर्डिंग हमारा कॉलेज है। बीएससी लाइफ साइंस है, फिजिकल साइंस है, physics, chemistry, botany, geology, mathematics, ठीक है। इंडिया का बेस्ट कॉलेज में आप फीस स्ट्रक्चर देख सकते हो कितना अफोर्डेबल है। मिरिंडा हाउस टॉप करता है भैया, निर्फ की रैंकिंग अगर आप खोलें तो मिरिंडा हाउस टॉप करता है आपका इंडियन कॉलेजेस में। BSc honours मैथमेटिक्स है, BSc honours स्टेट्स है हमारे lady Shri Ram college for women में बच्चा ट्वेंटी थाउजेंड के नियर अबाउट इसका फीस स्ट्रक्चर है। तो अगर आपको मैथमेटिक्स और स्टेट्स करना है, देखिए अब आपको चूज करना है कि कौन से कोर्सेज में, जैसे कई ऑनर्स के कई कोर्सेज हैं, फिजिक्स है, केमिस्ट्री है, मैथमेटिक्स है, कट ऑफ बहुत ज़्यादा जाती है, मिरिंडा हाउस में बहुत ज़्यादा जाएगी, लेडी श्री राम में बहुत ज़्यादा जाएगी। लेकिन थोड़े से लेसर नोन जो कॉलेजेस हैं, जैसे कि मैं बताऊं आपको किरोड़ीमल है, ठीक है, यहाँ पर अच्छे चांसेस हैं आपके सिलेक्शन के अगर थोड़े से मार्क्स कम हैं। अग्रसेन में चांसेस ज़्यादा हैं आपके अगर थोड़े से कम मार्क्स हैं। हिंदू कॉलेज की कट ऑफ थोड़ी ज़्यादा जाती है, हंसराज की ज़्यादा जाएगी, ठीक है। कॉमर्स के लिए भी ये फेमस है, साइंस के लिए भी फेमस है। गार्गी में थोड़ा ठीक ठाक जाती है, ठीक है। दीनदयाल में ठीक ठाक जाती है, बहुत ज़्यादा नहीं जाती और के कंपेरिजन में, राइट।
आत्माराम की भी ठीक ठाक जाती है, बहुत ज़्यादा हाई नहीं जाती। तो आप इन कॉलेजेस में भी आप ट्राई कर सकते हैं। इफ़ इन केस आपका और कॉलेजेस में सिलेक्शन नहीं हो पाया तो काउंसलिंग के लिए तो आपको मल्टीपल कॉलेजेस को टारगेट करना ही करना पड़ेगा और कॉलेजेस की वेबसाइट में हर दिन नज़र रखनी पड़ेगी कब वो मेरिट लिस्ट निकालते हैं। अगर निकालते हैं, नंबर आता है तो आपको विद इन एक स्पेसिफिक डेट से पहले आपको एडमिशन लेना पड़ेगा, अपनी सीट फिक्स करनी पड़ेगी। क्लियर हो पा रहा है बच्चा? तो ये था आज का वीडियो। इफ इन केस कोई डाउट होता है, मेरे साथ पर्सनली बात करनी है, you are feel free to book a consultation with me. Description में हम लिंक प्रोवाइड कराते हैं, वहां से आप चेकआउट कर सकते हैं। इफ इन केस कोई जरूरत है, रियल में कंफ्यूज हो, तब आप कर सकते हैं, नहीं तो यार गूगल सब कुछ अवेलेबल है, गूगल में थोड़ा सर्च करिए। हो सकता है आपका टीचर हो, फैमिली में कोई पर्सन हो जो पहले से ही कोर्स कर रहा है, उनके पास जाइए, उनसे हेल्प लीजिए, राइट। तो when there is a will there is a way यार, अगर आप ढूंढेंगे तो आपको मिल जाएंगे हेल्प करने वाले। अगर कोई नहीं मिल पाता तो हम तो हैं ही आपके हेल्प करने वाले, वीडियोस के थ्रू करते हैं हम, कंसल्टेंसी के थ्रू करते हैं। तो जैसा भी ठीक लगे आपको, the final choice is totally yours. तो ये था बच्चा वीडियो, उम्मीद कर रहा हूँ इतनी सी तो वैल्यू दी होगी इस वीडियो ने। अगर दी है तो प्लीज लाइक जरूर करके जाइएगा और एक कुछ भी कमेंट करके जाइएगा, very nice video sir, video अच्छा लगा, इन्फॉर्मेटिव वीडियो, जो भी आपको ठीक लगता है ना, एक कमेंट करिएगा ताकि मुझे पता लग सके हाँ भैया देखा है आपने, ठीक है। प्रेजेंस आपकी फेल्ट होनी चाहिए ना, अगर आप वीडियो देख रहे हैं तो मुझे पता लगना चाहिए कि हाँ भाई सो एंड सो पर्सन, जो भी आपका चैनल का नाम है, जो भी आपका प्यारा सा नाम है, इस बंदे ने वीडियो देखा है, उसको अच्छा लगा है। क्योंकि आप वीडियो देखते हैं चले जाते हैं ना, तो मुझे पता लगता है कि आपने वीडियो देखा है, ना आपको पता लगता है कि मुझे देखा है आपने, ठीक है। तो कहीं ना कहीं प्रेजेंस फेल्ट कराओ अपनी, लाइक करो, अच्छा सा कमेंट करो जिससे आपकी प्रेजेंस पता लगे मुझे। शेयर करना चाहते हो तो एटलीस्ट एक फ्रेंड के साथ शेयर कर सकते हो जिसको एडमिशन चाहिए, जिसको थोड़ी सी नॉलेज चाहिए, जिसको मेरे बारे में अवेयरनेस नहीं है, थोड़ा बहुत मेरी पब्लिसिटी हो जाएगी, राइट। चलिए बच्चा, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, good bye. पढ़ते रहिएगा, मेहनत करते रहिएगा, क्योंकि आपका भी दिन आएगा। Thank you so much.